Hello friends, welcome back to my channel blogs with Simran Singh. कैसे हो आप सभी लोग? मैं अच्छी नहीं हूँ, <laughs> जैसे कि मैं हमेशा बोलती हूँ कि मैं भी ठीक हूँ, तो मैं ठीक नहीं हूँ, इसलिए मेरे ब्लॉग नहीं आ पा रहे हैं। थोड़ी सी tabiyat theek nhi h, इसीलिए मेरे ब्लॉग नहीं आ रहे हैं। और ये जो वीडियो है ये पहले का है, जो कि मैं एडिट नहीं कर पाई थी, आज मैं कर रही हूँ। तो ये मंगलवार का दिन था, तो उस दिन ना हम लोग कहीं जा रहे थे, हाँ मॉल जा रहे थे, तो रास्ते में ये जगह पड़ती है जहाँ से हम लोग निकलते हैं। तो ये जगह पड़ती है, ये हिंडन नदी जो है ना, हिंडन नदी है, तो उसका पुल है ये एक छोटा सा, तो वहीं पर ये बंदर बहुत निकलते हैं। और ये एक रास्ता है, शॉर्टकट है, यहाँ से जल्दी पहुँच जाते हैं कहीं भी जाते हैं, तो इसलिए यहाँ से हम लोग अधिकतर यूज़ करते हैं ये वाला रास्ता। बहुत सारे मंकीज़ हैं, तो हमने सोचा कि चलो क्यों ना इनको केले खिलाए जाएं। मंगलवार से ही मतलब नहीं है, हम जब भी यहाँ से निकलते हैं तो मंकीज़ के लिए केला, चना या जो भी कुछ होता है वो हम लेकर के जाते हैं। कभी-कभी नहीं भी ले जा पाते हैं, जब भूल जाते हैं तो अधिकतर हम लेके जाते हैं। और मंकीज़ यहाँ पे बहुत सारे थे। शाम को, आ, शाम मतलब <laughs> शाम का टाइम है ये, और ये जो शाम मेरे हस्बैंड का, तो वहाँ से फाइनली हम पहुँच गए हैं मॉल। ये शिप्रा मॉल है गाज़ियाबाद का। और जैसे ही हम लोग वहाँ पहुँचे तो बिल्कुल अंदर जाते ही मॉल के सबसे पहले गणपति जी के दर्शन हुए। इस तरीके से बहुत ही सुंदर लग रहे थे, बहुत ही प्यारे। और कई लोग इनके साथ में ना फ़ोटोज़ भी ले रहे थे, हमने भी लिए हैं। मॉल में हम अंदर आ गए थे और फर्स्ट फ्लोर पे मैकडॉवल्स है, तो वहाँ की आइसक्रीम मुझे बहुत अच्छी लगती है। तो आइसक्रीम सर्दी है लेकिन आइसक्रीम अच्छी लगती है खाना, तो आइसक्रीम तो हम लोगों ने खाई थी, भले ही सर्दी है। तो और मॉल में ये ऊपर यहाँ पे भी हमें जाना था, ग्लोबस का है यहाँ पे पूरा, लेकिन गए थे लेकिन फिर कुछ लिया नहीं अभी। और यहाँ पर ये सफाई भी हो रही थी, अच्छा लगता है मॉल। काफ़ी टाइम बाद आए हैं क्योंकि बंद हो गए थे ना मॉल। हम एक बार गए थे तो बंद हो गए थे मॉल उस टाइम पे, फिर हम तब से गए नहीं लॉकडाउन के दौरान, फिर हम गए नहीं थे तब से, और फिर अब गए तो आइसक्रीम आ गई है। और फिर मैं अपनी फेवरेट आइसक्रीम को एंजॉय कर रही हूँ, खा रही हूँ। शाम को चॉकलेट वाली आइसक्रीम नहीं पसंद है, लेकिन फिर भी उन्होंने ले लिया। आ, उनको पता नहीं कौन सी आइसक्रीम पसंद है <laughs> मुझे अभी तक नहीं पता कि उनको, हाँ उनको वो एक रबड़ी वाली आइसक्रीम आती है, क्वालिटी वगैरह में भी आती है, मदर डेयरी में भी आती है, तो वो ज़्यादा पसंद करते हैं खाना, मतलब वो थोड़ी सी अलग वाली खाना पसंद करते हैं। और मुझे तो ये सस्ती सुंदर टिकाऊ आइसक्रीम अच्छी लगती है।
तो बने रहिएगा ब्लॉग में आगे और देखते हैं क्या होता है। मॉल से हम लोग ना बाहर आ गए थे। इस इस टाइम पे ज़्यादा भीड़ भी नहीं हो रही है। क्योंकि त्यौहार भी निकल चुके हैं, अब कुछ है भी नहीं है, उस वजह से भी भीड़ नहीं होगी। अगर कुछ ख़रीदना है, कुछ है तो बिल्कुल आराम से ख़रीदा जा सकता है। लंबी लंबी कतारों में नहीं खड़े रहना पड़ेगा हमको। जब बिलिंग काउंटर पे हम होते हैं ना बिलिंग के लिए तो बहुत देर लग जाती थी। तो इस टाइम पे तो हमने कुछ लिया भी नहीं और भीड़ भी ज़्यादा नहीं थी। बाहर हम आ गए हैं, यहाँ पर स्टॉल लगाए हुए हैं छोटे छोटे से, तो ये देखने में ना बहुत ही अच्छे लग रहे थे और यहाँ की चीज़ें भी देखने में बहुत अच्छी लग रही थी। कुछ लोग हैं जो कि ख़रीदारी कर रहे हैं यहाँ से। मैंने भी कुछ लिया है यहाँ से, तो वो आपको आगे ब्लॉग में देखने को मिल ही जाएगा कि मैंने क्या लिया है। और कितना सुंदर लग रहा है ना ये, सच में अंदर से ज़्यादा अच्छा तो मुझे ये स्टॉल देखने में लग रहे थे और घूमने में। तो यहाँ पे मैं आ गई थी, बहुत ही सुंदर सुंदर सा सामान लग रहा था मुझे। तो मतलब ऐसी कौन सी लेडीज़ होगी ना जो इस तरीके की दुकान देख करके एक बार रह ना जाए वहाँ पे, मतलब ठहरने का मन करता है कि चलो देख लो यार क्या क्या मिल रहा है यहाँ पे, कुछ लेना है नहीं लेना है थोड़ा सा देख तो लेते ही हैं। लेकिन मुझे यहाँ से कप लेने थे, सही बताऊँ तो मैंने कप लिए थे। तो वही सब मैं पूछ रही थी कि कौन सा किस रेट में है और भैया बता रहे थे। मैंने यहाँ पर अपना वॉइस में ही किया था, लेकिन वॉइस ओवर मुझे करना पड़ रहा है क्योंकि यहाँ पर ना बहुत सारी आवाज़ें आ रही थी, शोर हो रहा था। ऐसा होता है ना मॉल के अंदर भी कुछ एक अजीब सी आवाज़, मतलब बहुत सारी आवाज़ें गूंज रही होती हैं और बाहर भी गूंज रही होती हैं, तो बस वही था, इसलिए मैंने वॉइस ओवर कर दिया। मेरा भी कई बार मन करता है कि नहीं यार मैं ओरिजिनल आवाज़ जो भी है तो उसमें मैं शूट करूँ, उसमें वीडियो बनाऊँ, लेकिन ऐसा कई बार होता है, कई बार नहीं होता है। तो बस ऐसा ही चल रहा है। अच्छा, मैं आपसे ना एक बात कहना चाह रही हूँ काफ़ी टाइम से, आप लोग मेरे वीडियो ना फुल नहीं देख रहे हो। देखिए पता तो चल ही जाता है कि वीडियो पूरा नहीं देखा गया है, और आधा अधूरा ऐसे वीडियो देखते हैं ना तो वीडियो की क्वालिटी, मतलब वीडियो भी ख़राब ही हो जाता है पूरा। तो प्लीज़ फुल वॉच कर लिया करो, मेरा इतना ज़्यादा बड़ा भी नहीं होता है वीडियो। आप लोगों की सपोर्ट की मुझे बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरत है। डॉलर वॉलर कुछ भी नहीं बन रहा है यार, कुछ भी नहीं, बहुत ही मतलब बहुत ही बेकार चल रहा है। मैं क्या बोलूँ आपको, मन भी नहीं करता है कि वीडियो बना के डालूँ सच में। और फिर तबीयत ख़राब तो है, वो तो है ही, लेकिन मन भी नहीं करता। नहीं तो ऐसा होता है ना तबीयत भी ठीक नहीं तो चलो ठीक है यार थोड़ा सा डालें, सब लोग पसंद करते हैं, सब वेट कर रहे हैं हमारी वीडियो का, ऐसा कुछ भी नहीं है। चलिए ठीक है, वेट तो नहीं, पर कम से कम जो भी वीडियो डालते हैं उसको प्लीज़ फुल वॉच कर लिया करिए। जो लोग भी वीडियो बनाते हैं, जिन लोगों के भी चैनल है, वो समझते हैं कि कितनी मेहनत लगती है इन सब चीज़ में। चाहे देखने में वो वीडियो ऐसा लगता है अरे इसमें है क्या, लेकिन सच में उसमें बहुत मेहनत होती है, चाहे वो जो भी है। तो प्लीज़ आप सब लोगों सपोर्ट करिएगा प्लीज़।
और ये है थोड़ा सा कुछ मस्ती टाइम, ऐसे ही बस अपनी वीडियोग्राफी कर रहे थे। ऐसा होता है ना, हम बाहर जाते हैं तो फिर बड़ा मन करता है चलो फ़ोटोज़ ले लेते हैं, थोड़ा सा मस्ती टाइम है। <laughs> तो बस यही सब कुछ चल रहा है, थोड़ा सा अच्छा लगने लगता है बाहर निकल के। और तबीयत मेरी कोई ऐसी यार बुखार वाली ख़राब नहीं है कि फ़ीवर हो गया है या कुछ है तो आराम करना है मुझे या कुछ है, बस थोड़ी सी है प्रॉब्लम, तो उसकी वजह से वीडियोस नहीं बना पाती हूँ, क्योंकि फिर एकदम से ऐसा होता है ना कि एकदम से बेड रेस्ट पे चली जाती हूँ तो फिर मैं वीडियो नहीं बना पाती हूँ। जब अच्छी हो जाती हूँ तो फिर ऐसा लगता है चलो यार वीडियो बना लेना चाहिए, तो बस यही सब कुछ चल रहा है। हम जा रहे हैं अपने घर और घर आ गई हूँ और ये वाले कप मैंने लिए हैं वहाँ से, जो मैं आपको दिखा रही थी ना, तो बस ये वाले कप लेकर के मैं आई हूँ। ये ब्लू कलर के हैं और अंदर से इसका कलर ऑरेंज है। अच्छे लग रहे थे मुझे, मुझे पसंद आए और ठीक है, डेली यूज़ के हिसाब से अच्छे हैं। आपको कैसे लगे, आपको मेरा ब्लॉग कैसा लगा प्लीज़ बताना ज़रूर कमेंट करके। और हाँ, वीडियो को प्लीज़ फुल वॉच कर लिया करो प्लीज़। इससे वीडियो अगर फुल वॉच नहीं करते हैं या आधी अधूरी छोड़ के बस ऐसे देखा कमेंट किया चले जाते हैं तो वीडियो पूरी ख़राब हो जाती है। तो प्लीज़ फुल वॉच करना, पसंद आती है अगर वीडियो तो लाइक कर देना। मिलती हूँ अगले ब्लॉग में, बाय।